तो आज हम पेपर से किस परकार से क्राफ्ट त्यार कर सकते हैं तो आज हम सीखेंगे तो आज हम दो तरह के पेपर क्राफ्ट बनाएंगे पहला इस परकार से एक हवेल मचली का पेपर क्राफ्ट बनाएंगे और सेकेंड में हम बनाएंगे एक डौगी का फेस का ये पेपर क् तो चलिए बीडियो स्टाट करते हैं सबसे पहले आप एक पैन और एक को पी इस परकार से ले ले लिए तो रफ को पी में से एक पेज पहले सब्सक्राइस भेवास कि इस एक कुर्फ है कि छूसत करें कि ड़ेंगे पेपर को प्रॉट उसके बाद इस पॉइंट को हमको पकड़ना है और इस पॉइंट पर हमको इसके बराबर रख करके हमको इसको इस परकार से मोड़ देना उसी परकार से दूसरे पेज़ को भी हम इस पॉइंट को पकड़ेंगे और इस पॉइंट पर हम इसके बराबर हम रख करके इसको इस परकार से मोड़ देंगे उसके बाद ये जो हमारा लाइन है ये पेपर का ये वगा इसके उपर रख करके इसके बराबर और इस परकार से पेपर को पकड़ना है और इस तरह से अराम से धीरे धीरेस को पार देना है उसी तरह से दूसरे पेपर में इस परकार से रखिए अराम से पेपर को फाल लिए तो सबसे पहले हम हवेल मचली को बनाएंगे तो ये जो हमारा लाइनिंग है देख रहे है नहीं ये इस लाइनिंग पर इसको इस परकार से हम मोड़ेंगे ये देखिए आपको लाइनिंग ये लाइनिंग हमारा होगी है तो हमको इस परकार से इसको इसके बराबर हमको मोड़ लेंगे जस्ट इसके अपोजिट साड़ वाला पेपर को हम ये इस परकार से हम इस परकार से मोड़ देंगे नीचे वाला जो पेपर है इसको यहां से उठाना है और इस पॉइंट के बराबर हमको मोड़ देना है बिल्कुल इस परकार से ये जो इसका उपरी वाला हिस्सा है इसको पीछे की तरफ इस परकार से मोड़ें इसके बाद हमको क्या करना है कि ये जो हमारा है ये ये जो हमारा है लाइन इसी के तरफ हमको मोड़ देना है इस परकार से बिल्कुल फिर अब इसमें क्या करना है यहाँ पर दॉप्रें वाई हिसामें यहाँ पर आख बनाना है इस परकार से सर्कील बना ले फिर एक और सर्केर ही और इसको इस वैस्टार पेस बन गया अब यहां से क्या करने इस पॉइंट के इसके पिछे वाला पॉइंट ओपर नहीं आप उपर व्लाइस्ट नहीं ऊपर की ओप और इस परकार से यहां इसको मोड़ देना है यह हमारा हवेल मचली बनके तियार हो गया अब नेक्स्ट हम डॉगी का फेस का क्राफ्ट बनाते हैं यह जो हमारा हिस्सा है तो इस लाइन कर हमको इसकी और मोड़ देना है ठीक ना इसकी और मोड़ देने के बाद हमको इस परकार से यहां डॉट लगना है ठीक है अब क्या करना हमको इसके हिसाब से हमको इस परकार से मोड़ देना है देखिए इस परकार से अब इधर की और हमको फिर मोड़ देना है यह डोगी का यह कान मन गया है अब नीचे की ओर से हम उठाएंगे पेपर को और उपर की ओर इस परकार से मोड देंगे ठीक है ना अब यहां एक लाइनिंग खीचना है इस परकार से और इसको इस परकार से पेन के दोरा कलर कर देना ठीक है अब इसके जर्ष्ट यहां पर देखिए इस परकार से आप एक लाइन यहां खीचिए एक लाइन यहां खीचिए ठीक है अब फिर नीचे में एक लाइन यहां खीचिए एक लाइन यहां खीचिए ठीक है इसके से अब इसको यहां पर सरकी बना देना इस परकार से अब इसको हमको कलर कर देना इस परकार से कलर कर लें कि आपके पास ब्लैक पेन या ब्लैक कलर कर रंग भरी जो भी हो उससे आप इस परकार से कलर कर सकते हैं कborgषवा बना डसिताओर से और सकते हैं कि चलिए हमारा डॉगी और यह हमारा हवेल मचली बनके त्यार हो गया अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राब जुरू कर दिए थे चाह devi आपको मेरे लेख़न। आपको लुपन स्विएफन अचे कर दो लेखे हैं तो मेरे वीडियो आपक्राइब यूद्मतर के वीडियो निया कर दिए तो मेरे नापको बसे पुरू कर दो आपको लाइक तो हमारा रख़न।